Hello students and parents, तो यार आप सभी ने UP Ayush की वेबसाइट पर ऑफिशियल रजिस्ट्रेशन सब कर लिए होंगे। काउंसलिंग का दौर चल रहा है, शेड्यूल गोइंग ऑन है। अब बारी आ रही कि भाई रजिस्ट्रेशन हम कैसे करेंगे, क्योंकि अल्टीमेटली अब मुद्दा रजिस्ट्रेशन पर जा फंसा है। हम लोगों ने खूब मिस्टेक किए हुए हैं। मैंने आप सभी को रेगुलर बेसिस पर लाइव आकर बताया हुआ है कि क्या-क्या आपको मिस्टेक्स का रिस्पॉन्स करना है, कैसे डॉक्यूमेंट्स को अप्रूव कराना है। CareerKICK रेगुलर हेल्प कर रहा है आपकी फ्री काउंसलिंग में, फॉर्म फिलिंग में, पेमेंट्स में, है ना। तो आ जाते हैं कि भाई कॉलेज को कैसे सिलेक्ट करना है, कि अगर हम चॉइस फिलिंग करेंगे तो कैसे करेंगे। तो उसके, अ, तीन मेथड हैं, मतलब, अ, तीन फैक्टर्स हैं एक तरीके से जो आपको ध्यान में रखने हैं। पहला अप्रोचिंग कॉलेज, मतलब जो बहुत अच्छा है, जो आपकी स्कोरिंग पर नहीं मिल सकता है। दूसरा average college as per budget, as per cut off, मतलब मार्क्स, है ना। और उसके बाद तीसरा एज एन बैकअप, इसके भी रीजन बता दें क्यों बैकअप क्यों रखना होता है। अब आ जाओ यहां पर, ये पूरे काउंसलिंग की यहां पर महाभारत है कि कब अप होगा, कब डाउन होगा, क्या होगा। राउंड वन पर कट ऑफ आपका बहुत लो जाने वाला है। रीजन is that क्योंकि बच्चे कॉलेज ना एक सिलेक्ट करेंगे, दो सिलेक्ट करेंगे, वो दो ही ऑप्शन रखेंगे और काउंसलिंग करेंगे, उनको अलॉटमेंट नहीं मिलेगी। अभी जो भी कॉलेज है हंड्रेड परसेंट सीट्स वैकेंट है, तो अभी आपको जो मिलने के चांसेस है ना वो ज्यादा हैं in comparison to upcoming rounds. जितना डाउन इसमें जाएगा उससे भी ज्यादा डाउन इसमें जा सकता है, वो पता है क्यों। और इसमें अगर आप फॉर एग्जाम्पल अगर आप दो कॉलेज लेकर चलते हो फर्स्ट राउंड में, कॉलेज वन और कॉलेज टू, हो सकता है आपको फर्स्ट राउंड में, इस वाले राउंड में आपको कॉलेज टू मिले। जैसे ही आप अपग्रेडेशन में जाएंगे तो आपको कॉलेज वन मिलने के चांसेस बन सकते हैं, तो आप अपनी सीट को अपग्रेड करा सकते हो, because upgradation round में कट ऑफ डाउन जाती है। अब आ जाओ सेकेंड राउंड में। जैसे ही आप सेकेंड राउंड आएंगे तो almost ninety percent of the seats college की फुल हो जाती हैं। जैसे ही सीट फुल हो जाएंगी हमको अलॉटमेंट मिलने के चांसेस डिक्रीज कर जाएगी। सिंपल सा प्रोबेबिलिटी मेथड है। राउंड टू में सीट्स अपग्रेडेशन राउंड में और कम बचेंगी, cut off number of seats कम बचेंगी, कट ऑफ हमारा अपने आप हाई जाना शुरू हो जाएगा। फिर राउंड थर्ड, राउंड थर्ड में ऐसे कॉलेजेस मिलेंगे ना, उस पर आप सिलेक्शन नहीं कर सकते हो, आपको सिर्फ कॉलेज चाहिए होगा तो आपको मिल जाएगा, because जो अच्छे कॉलेजेस होते हैं वो राउंड वन राउंड टू में फुल हो जाते हैं। तो मैंने एक प्रेफरेंस लिस्ट तैयार की हुई है, ये वो चॉइस फिलिंग प्रेफरेंस लिस्ट है जिसको आप अपनी चॉइस फिलिंग में रख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है यार। तो आपको करना क्या है, एटलीस्ट तीन ऑप्शन रखने हैं। सिंगल ऑप्शन कब रखना है वो भी मैं बता दूंगा। इधर मैंने NEET स्कोर रखा हुआ है। अगर आपकी स्कोरिंग 575 से 500 के बीच में है तो आप एक सिंगल ऑप्शन गुरु गोरक्षनाथ यूनिवर्सिटी का रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आपका 500 मार्क्स से कम है तो मैं बोलूंगा कि आप एटलीस्ट दो ऑप्शन रखिए, Guru Gorakshnath major H D Singh PG college Farrukhabad, या आप गुरु गोरक्षनाथ के साथ में कोई भी एक बैकअप ऑप्शन आप रख सकते हो जो आपको पसंद हो, जो भी आप प्रायोरिटी पे डालना चाह रहे हो इनमें से आप रख सकते हैं, ठीक है। अगर आपकी स्कोरिंग भाई ये और चार सौ पिछहत्तर, मतलब ये तो कंडीशन तब की है जब आपका 500 से 475 के बीच में हो तो एक बैकअप रखना है। 475 से और नीचे आ गए तो हमको तीन ऑप्शन लेके चलने पड़ेंगे, पहला गुरु गोरक्षनाथ, फिर मेजर एच डी सिंह, फिर जो कॉलेज आप रखना चाह रहे हैं वो, है ना। इस तरीके से थ्री प्रेफरेंस लिस्ट। तो जो मैंने एक प्रेफरेंस आपको शेयर की है जहां पर आपको जाने में ना कभी रिग्रेट नहीं होगा। तो जैसे Fees है जो नामीनाथ का कॉस्टली ज़रूर है बट कॉलेज बहुत प्यारा है। नामीनाथ आयुर्वेदिक कॉलेज आगरा 3 लाख रुपए पर ईयर का Fees स्ट्रक्चर है। आप ये तीन कॉलेज मेरे अकॉर्डिंग रख सकते हैं। रिमेन्स अगर आप चाह रहे हो कि भाई गोयल रखना है, ईशान रखना है, जीएस हापुड़ रखना है, तो आपको मेरे कहने का लॉजिक तीन ऑप्शन रखना है, that's it. तो 400 नंबर तक जैसे जैसे आप और नीचे बढ़ाएंगे तो आप अपनी प्रेफरेंस लिस्ट बढ़ा लीजिए। जीएस हापुड़ भी रख सकते हैं, दिव्य ज्योति गाजियाबाद भी रख सकते हैं, लखनऊ का सरदार पटेल रख सकते हैं, और ईशान ग्रेटर नोएडा, गोयल, आईएमएस लखनऊ और लास्ट में अर्नव। तो अगर आपकी स्कोरिंग 400 और 300 के बीच में है तो आपको कॉलेज तो यही वाले मिल रहे हैं, ये बात तो क्लियर होगी, आपको सबको मालूम होगा, क्योंकि 300 के नीचे सरदार पटेल भी हो सकता है आपको ना मिले, आप यहाँ से ले लो। और, और यहाँ पे 400 से 300 के बीच में सारे कॉलेज क्लोज हो जाएंगे। हो सकता है लास्ट में आपको गोयल मिल रहा होगा, सॉरी गोयल मिल रहा होगा और अर्नव, यही दो कॉलेज बचेंगे जो लास्ट में रह जाएंगे। अब आ जाते हैं उन कॉलेजेस में जिनको 300 की स्कोरिंग के नीचे आपको मिल सकते हैं, जो आपको प्रेफरेंस लिस्ट में डालना चाहिए। ये वाली लिस्ट समझ में आ गई। ये जो प्रेफरेंस लिस्ट है ना चॉइस फिलिंग का, इसका PDF मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दूंगा, वो WhatsApp Group से, Telegram Group से, मेरी टीम से आप डाउनलोड करके ले सकते हैं। आप एटलीस्ट तीन कॉलेज रखिए, बहुत ज़्यादा स्कोरिंग का मैं पांच कॉलेज रखिए ताकि आपको अलॉटमेंट मिल जाए। अब हम आ जाते हैं कि भाई अगर हमारी स्कोरिंग 350 से 200 के बीच में है तो मैंने कुछ प्रेफरेंस डाल रखे हैं। Major H D Singh PG Ayurvedic college Farrukhabad. अगर आगे का कोई कॉलेज नहीं मिलता है जो मैंने पाँच सात दिए हुए तो आप इसको रख सकते हैं, है ना। और कम Fees में एपेक्स मिर्जापुर, और एपेक्स अगर नहीं मिलता है तो आप आईटीएम महाराजगंज को बैकअप में डाल सकते हैं।
फिर आ जाता है थर्ड नंबर पर श्री बाबू सिंह जयसिंह आयुर्वेदिक कॉलेज फर्रुखाबाद। अगर जयसिंह नहीं मिलता है तो आप बापू को बैकअप में डाल सकते हैं। तो दिस इज द वे कि अगर आपकी स्कोरिंग 200 तक है, अगर आप ये पांच कॉलेजेस रखेंगे प्रेफरेंस लिस्ट में तो आपको अलॉटमेंट मिलना 110% तय है। अब बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि सर रामा यूनिवर्सिटी को नहीं रखा, तो आप यहाँ पर ऑब्लिक रामा यूनिवर्सिटी भी रख सकते हो। बहुत जेन्युइन चॉइस फिलिंग प्रेफरेंस है और अगर आप ये रखेंगे तो आपको अलॉटमेंट 110% मिलना है। फॉर एग्जाम्पल जैसे अभी आपको मिल गया अपेक्स, तो आप अपग्रेड करके रामा के लिए जा सकते हो, बिकॉज डायरेक्टली आपको रामा राउंड वन में नहीं मिल सकता है। अब हम आ जाते हैं कि अगर आपके 200 से स्कोरिंग है और आप जस्ट क्वालिफाइड तक, तो वो पांच कॉलेज बता दूं। पहला कॉलेज है विमला फैमिली Kanpur, दूसरा कॉलेज है श्री संतन पाल शाहजहांपुर, तीसरा कॉलेज है सरदेव आयुर्वेदिक कॉलेज, नया कॉलेज है, बहुत प्यारा कैंपस, कैंपस टू डाल रखे है। और फोर्थ नंबर पर कॉलेज आ जाता है W T M Amroha, fifth number पर कॉलेज है एम डी आगरा। सारे कॉलेजेस की N C S M approval आ चुकी है, उन्हीं को मैंने चॉइस फिलिंग प्रेफरेंस लिस्ट में रखा हुआ है। और ये लिस्ट डाउनलोड करने के लिए PDF डाउनलोड करनी पड़ेगी, वो आपको मिलेगी WhatsApp Group पर या Telegram Group पर। तो वीडियो आज के यहीं तक। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है चॉइस फिलिंग प्रेफरेंस क्या रखना है, कैसे फिल करना है, चॉइस को लॉक करना बिल्कुल नहीं भूलें। और जो भी कॉलेज आप रख रहे हैं, रख रहे हैं उसका एक बैकअप ज़रूर डाल के चलें। अगर इन फ्यूचर रेफरेंसेस पर कोई भी प्रॉब्लम फेस करते हैं तो आप हमारी टीम को रीच आउट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।